तो देखिए गर्मियाँ शुरू हो गई है और गर्मियों में हम दही वड़े ज़रूर बनाते हैं, लेकिन दही वड़े खाने के बाद क्या होता है, बहुत ज़्यादा हैवी हैवी हो जाता है और ये जल्दी से डाइजेस्ट भी नहीं होते हैं। लेकिन आज की जो रेसिपी है ना, ये बहुत ही लाइट भी है और टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है। नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बनाएंगे मूंग की दाल वाले दही वड़े, जो टेस्टी होने के साथ साथ बहुत गजब लगते हैं और मुँह में जाकर घुलने वाले बनते हैं। और साथ में हम बनाने वाले हैं मार्केट जैसी लाल वाली खट्टी मीठी चटनी, जो मार्केट वाले आपको दही भल्लों पर डाल कर देते हैं ना, वो वाली चटनी बनाना बहुत ही आसान है। और जब आप एक बार ये दही वड़े घर पर बनाएंगे ना, तो बार बार इसे बनाना चाहेंगे। वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको रेसिपियाँ कैसे लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी से दही भल्ले। तो देखिए दही भल्ले बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने दो कप छिलके वाली मूंग की दाल ली थी और उसे चार घंटे के लिए पानी में भिगोकर छोड़ दिया था। और ये अच्छे से भीग चुकी है, बढ़िया से फूल गई है और जो इनके छिलके हैं ना, ये भी थोड़े अलग हो गए हैं। देखिए अब यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, धुली हुई दाल भी ले सकते हैं, जो पीली दाल आती है ना बिना छिलकों वाली, आप वो भी ले सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर हेल्दी करने के लिए मूंग की दाल ली है। और देखिए मैं नाखून लगाकर तोड़ रही हूँ ना, तो अच्छे से टूट रही है, यानी कि बढ़िया से फूल गई है। अब इसे तीन से चार पानी से अच्छे से धोएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन लिया है और इसमें इसका पानी जो है ना सारा हटा देती हूँ। और यहाँ पर देखिए इसके थोड़े छिलके भी हटेंगे इस तरह से। तो दो से तीन बार आपको इसे धोना है बढ़िया से। देखिए इस तरह से मसलते हुए अच्छे से धो लीजिए। तो यहाँ पर मैं क्या करने वाली हूँ, पूरे छिलके नहीं निकालने वाली हूँ। तो दो से तीन बार इसे धो लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी मैंने कैसे दाल इसे रखी है। तो चलिए इसे और धो लेती हूँ। अब यहाँ देखिए मैंने दाल को अच्छे से धो लिया है और थोड़े इसके छिलके भी रखे हैं। देखिए इसे हेल्दी करने के लिए अगर आप चाहे तो पूरे छिलके हटा सकते हैं। और एक छन्नी में डालकर छोड़ दिया है, दस मिनट के लिए छोड़ेंगे ताकि एक्स्ट्रा पानी है ना जो नीचे इस बर्तन में आ जाएगा और अच्छे से ये पानी सारा खत्म हो जाएगा इसका। तो आपको इसी तरह से इसे छोड़ देना है। यहाँ पर देखिए जैसा कि मैंने कहा आप अच्छे से धो लीजिएगा अगर आपको छिलके नहीं पसंद है तो, लेकिन मैंने इसे हेल्दी करने के लिए छिलके भी रखे हैं। अब यहाँ पर देखिए मैंने मिक्सी का जार लिया है और इसमें हम दाल डालेंगे। ये दाल को डालकर हमें पीसना है। तो पीसते समय आपको क्या करना है, पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर ज़्यादा ज़रूरत लगे तो एक से दो चम्मच आप पानी इसमें डाल सकते हैं, ज़्यादा नहीं डालना है। अब यहाँ पर देखिए मैंने इसे पीस लिया है और देखिए मैंने अच्छे से इसे पीसा है, बहुत ज़्यादा दरदरा नहीं रखा है इसे। देखिए तो मैंने यहाँ पर एक बड़ी सी परात ली है, उसमें इसे निकाल लेते हैं। जब हम इसे फेंटेंगे ना तो हमें आसानी रहेगी, इसलिए एक बड़ा सा बर्तन लिया है मैंने। तो चलिए सारी दाल को मैं इस तरह से पीस लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। अब यहाँ देखिए मेरी दाल है ना सारी अच्छे से पीस चुकी है और मैंने इसमें बहुत कम पानी का इस्तेमाल किया। इस बात का ध्यान रखिएगा, मूंग की दाल है ना पानी बहुत ज़्यादा नहीं लेती है, उसमें पानी पहले से होता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने दाल को अच्छे से पीस लिया है। अब आपको क्या करना है, हाथों से इसे फेंटना है। तो यहाँ पर देखिए आप चाहे तो चम्मच ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर हाथ से इसे फेंटूंगी। जैसे आप देख रहे हैं इसका कलर देखिए कितना ग्रीन ग्रीन लग रहा है और फेंटते फेंटते इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा।
अब यहाँ देखिए अच्छे से इसे फेंट लीजिए और फेंटते समय आपको इसे एक ही डायरेक्शन में इस तरह से फेंटना है। अब यहाँ देखिए बढ़िया से जो है ना दाल अच्छे से फिट चुकी है। अब इसे चेक कर लेते हैं। यहाँ पर एक कटोरी में पानी लीजिए और थोड़ा सा दाल का इस तरह से बैटर डाल दीजिए। देखिए किस तरह से तैर रहा है। तो अच्छे से दाल जो है ना बढ़िया से फिट चुकी है, यानी कि अच्छे से इसमें एयर आ गई है, हवा भर गई है। तो देखिए यहाँ पर देखिए बैटर हमारा बिल्कुल ठीक है। इसे चेक करने के लिए आपको क्या करना है, इस तरह से थोड़ा थोड़ा पोर्शन उठाइए, जैसे ऑयल में छोड़ते हैं ना वैसे छोड़िए देखिए। और इसका शेप जो है बिल्कुल भी बिगड़ नहीं रहा है और अच्छे से बन रहा है। इसका मतलब आपने पानी बहुत ज़्यादा नहीं डाला है, बिल्कुल ये परफेक्ट है। तो पानी मैंने जैसा कहा आपको पानी बहुत कम लेना है। जो उड़द की दाल होती है ना उसमें पानी थोड़ा ज़्यादा जाता है, लेकिन जो मूंग की दाल होती है उसमें पानी बहुत कम जाता है। आप चाहे तो बिना पानी के भी इसे पीसने की कोशिश कीजिएगा। अब यहाँ पर इसमें डाल रहे हैं मैं आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच जीरा, और इसे डालने के बाद दो मिनट के लिए और इसे फेंट लीजिए बढ़िया से। यहाँ देखिए मैंने अच्छे से इसे फेंट लिया है और देखिए किस तरह से फूल गई है, किस तरह से परात जो है ना अच्छे से भर गई है। अब यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, हाथों को थोड़ा सा पानी में इस तरह से डिप करना है और इस तरह से थोड़ा सा पोर्शन लेना है और ऑयल में से छोड़ देना है। तो ऑयल आपको बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लेना है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरह से। तो चलिए गैस के पास चलते हैं। अब यहाँ मैंने गैस पर कढ़ाई रखी, उसमें ऑयल डाला है और ऑयल हल्का गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। तो जब मैं इसमें देखिए इस तरह से बड़े डाल रही हूँ तो हल्के बबल्स आ रहे हैं, और छोटे या बड़े जैसे चाहिए आप डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं थोड़े बड़े साइज के बना रही हूँ। तो जितने दही बड़े आपकी कढ़ाई में आते हैं ना उतने डाल दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। और देखिए इस तरह से हाथ में थोड़ा सा पोर्शन लीजिए और गोल गोल करते हुए उसे डाल दीजिए। वैसे तो ये अपने आप ही गोल हो जाते हैं, आप जैसे भी डालेंगे ना देखिए इस तरह से। तो कढ़ाई में इस तरह से छोड़ती जा रही हूँ मैं। और देखिए बहुत ज़्यादा ऑयल गर्म नहीं है, बहुत ही आराम से ये बन रहे हैं। और इसे बनने में पाँच से छः मिनट लग जाएगी। तो यहाँ पर देखिए जितना मेरी कढ़ाई में आए ना मैंने उतने डाल दिए हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सी जगह और है, मैं एक और डाल देती हूँ उसमें। ये देखिए, तो डालते इसे टच नहीं करना है हमें। और ये देखिए अब यहाँ पर देखिए मैं इसे चम्मच से थोड़ा चला देती हूँ, क्योंकि जो पहले हमने वड़े डाले थे ना वो नीचे से अच्छे से पक चुके हैं थोड़े। और अलट पलट कर दीजिए इस तरह से। और गैस को यहाँ पर मीडियम कर लीजिएगा, फुल मत रखिएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। और इस तरह से अलट पलट करते हुए बढ़िया से इसे फ्राई होने दीजिए, अच्छा सा कलर आने दीजिए। और देखिए ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, आपको पता लग रहा होगा जिस तरह से ये बन रहे हैं, इनमें जिस तरह से झाग आ रहे हैं ना ऑयल में, इससे पता लगता है कि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक सके, जो दाल है ना अंदर तक अच्छे से पक जाए। और ये देखिए इस तरह से मैं अलट पलट कर रही हूँ और बढ़िया से देखिए थोड़ा कलर भी आने लगा है इनका, लेकिन अभी इन्हें और फ्राई करना है हमें। ये ऊपर से आपको थोड़े खस्ता से लगेंगे लेकिन अंदर से एकदम सॉफ्ट होंगे। तो देखिए मैं फिर से अलट पलट करे जा रही हूँ इसको चम्मच से इस तरह से, ताकि अच्छा सा इसमें कलर आए और अच्छे से पक जाए ये अंदर तक। और देखिए किस तरह से गोल गोल हो गए हैं एकदम। तो ये ऑयल में जाने के बाद अच्छे से शेप आ जाती है इनमें।
ये देखिए, तो बार बार में अलट पलट जरूर करते रहिएगा। यहाँ देखिए दही बड़ों का कलर जो है ना, सॉरी भल्लों का कलर अच्छा आ गया है देखिए, और अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, बढ़िया सा कलर आ गया। तो फटाफट से इन्हें निकाल लेते हैं, बहुत ज़्यादा कलर डार्क नहीं करेंगे इनका। तो यहाँ पर देखिए मैंने स्टेनर लिया है, इसमें निकाल लेती हूँ छलनी में। ये देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं देखिए बड़े। अब यहाँ पर देखिए जो बचे हुए ना वो भी इस तरह से आपको डालना है। हाथ में थोड़ा सा पोर्शन लीजिए और ऑयल में इस तरह से आराम से छोड़ दीजिए। बहुत ईजी है और बहुत टेस्टी लगते हैं इस दाल वाले दही वड़े। तो यहाँ पर देखिए सेम उसी तरह से आपको इसे भी बना लेना है। ये देखिए ये भी इस तरह से फूल गए हैं और कितने अच्छे से बन गए हैं। तो चलिए इसे भी निकाल लेते हैं। और यहाँ देखिए मैंने कितने सारे दही वड़े बनाकर, मतलब भल्ले बनाकर तैयार कर लिए हैं। बार बार दही वड़े बोल रही हूँ मैं, ये देखिए। तो चलिए अब वड़े बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, इसे भिगोना होगा। तो यहाँ मैंने हल्का गुनगुना पानी लिया है, गर्म नहीं है बहुत ज़्यादा, हल्का गुनगुना है। यहाँ पर डाल रही हूँ आधा चम्मच इसमें नमक, दो पिंच डालेंगे हींग और अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अब जितने आप दही वड़े बनाना चाहते हैं उतने वड़े इसमें डाल दीजिए और डिप करके इसे पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ दीजिए ताकि अच्छे से ये पानी को ऑब्जर्व कर ले। तो मैं यहाँ पर कुछ ही बना रही हूँ, थोड़े मैं बाद में बनाने वाली हूँ, तो उठाकर रख दूंगी। अब यहाँ पर एक प्लेट रखी है और ये इसके ऊपर रख देते हैं। तो पंद्रह से बीस मिनट के लिए रखेंगे, तब तक हम बनाएंगे चटनी। तो यहाँ पर देखिए मैंने अमचूर पाउडर लिया है, तो मार्केट में आपको बहुत आराम से मिल जाता है। तो यहाँ पर एक कप लिया है, देखिए चाय पीने वाला जो कप होता है ना वही वाला लिया है। इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच भरकर मैं अमचूर पाउडर। अब यहाँ देखिए कप जो है ना हमारा चौथाई कप हो गया है। ये देखिए इसी कप के माप से हम यहाँ पर चीनी, गुड़ या पानी सब कुछ लेने वाले हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर ऐसा कप लिया है जो सभी के पास होता है। अगर आपके पास ऐसे वाले कप होना मेजरमेंट वाले तो वो भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर सादा वाला कप लिया है। अब यहाँ पर मैंने इस तरह का एक पैन लिया है, इसमें डाल रही हूँ मैं एक छन्नी लगा रही हूँ, उसके ऊपर डाल रही हूँ ये अमचूर पाउडर, ताकि उसमें जो भी डली वगैरह होती हो ना वो सारी अच्छे से साफ हो जाए। और अच्छे से इसमें डाल दिया, देखिए छान दिया इसे बढ़िया से ताकि इसमें कोई लम्स ना हो। अब यहाँ पर यही स्ट्रेनर लगा रही हूँ और इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच जिंजर पाउडर, सोट पाउडर जिसे कहते हैं ना। यहाँ पर आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर डाल रही हूँ, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, इससे कलर अच्छा आएगा। और यहाँ पर आधा चम्मच सादा नमक और आधा चम्मच से थोड़ा कम डाल रही हूँ काला नमक। और यहाँ पर चौथाई चम्मच जितना गरम मसाला। अगर टेस्ट पसंद ना हो तो स्किप कर दीजिएगा, लेकिन इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। सभी को अच्छे से छान लीजिएगा ताकि इसमें भी कोई लम्स ना हो। ये देखिए अब यहाँ पर देखिए इसी कप से नाप कर हम डालने वाले हैं इसमें पानी। तो यहाँ पर मैं डालूंगी तीन कप पानी। ये देखिए आप कोई भी कटोरी का मेजरमेंट ले लीजिएगा या कप का ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने तीन कप डाल दिए हैं। अब अच्छे से इसे चम्मच से मिक्स कर दीजिए या मिक्सर से कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं बढ़िया से इसे मिक्स कर देती हूँ ताकि जो भी मसाला वगैरह हो जो नीचे ना चिपके। तो चलिए अब इसे पकाएंगे तो गैस के पास चलते हैं। अब यहाँ मैंने गैस को ऑन कर लिया है और इस पर रख देंगे हमारा चटनी वाला बर्तन।
अच्छा सा इसमें उबाल आने देते हैं। इस तरह से चला दीजिएगा ताकि जो अमचूर पाउडर है ना वो नीचे जाकर बैठे ना।
अब यहाँ देखिए इसमें बढ़िया सा उबाल आ गया। उबाल आने के बाद इसमें डालेंगे मीठा। चटनी को खट्टा मीठा बनाना है तो यहाँ पर उसी कप से माप कर मैं डाल रही हूँ एक कप चीनी और इसी कप से माप कर डालेंगे एक कप गुड़। तो यहाँ पर मैं गुड़ और चीनी दोनों का इस्तेमाल कर रही हूँ। बाज़ार में जो है ना गुड़ और चीनी दोनों डालते हैं, लेकिन अगर आपको नहीं पसंद है तो आप चीनी ले सकते हैं दो कप, या फिर चीनी नहीं पसंद है तो आप दो कप गुड़ भी ले सकते हैं। लेकिन मैं ये कहूँगी आप दोनों ही डालिएगा, बहुत ही गजब वाला टेस्ट आएगा, एकदम मार्केट जैसा। तो यहाँ पर देखिए जब तक ये मेल्ट ना हो इस तरह से चलाते रहिएगा, वरना क्या होगा ना चीनी और गुड़ नीचे तले में जाकर बैठ जाएंगे और चिपक जाएंगे। तो यहाँ देखिए मैं लगातार चला रही हूँ, बढ़िया से ये मेल्ट भी हो गई है, अच्छा सा इसमें उबाल भी आ गया है। अब यहाँ देखिए चटनी का जो कलर है ना बहुत प्यारा है, क्योंकि हमने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, लेकिन हम यहाँ पर इसे बाज़ार जैसा लुक देने वाले हैं, तो उसके लिए हमें इसका कलर थोड़ा सा और चेंज करना होगा, यानी कि डार्क करना होगा। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ऑरेंज food कलर। ये देखिए मैंने थोड़ा सा लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं लिया है। अगर आप घर के लिए बना रहे हैं तो बिल्कुल मत डालिएगा, लेकिन मुझे आप लोगों को दिखाना है इसलिए मैं मार्केट जैसा बनाना है थोड़ा सा food कलर डाल रही हूँ। अब यहाँ पर देखिए इसका कलर मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये देखिए कलर बहुत प्यारा आ गया, एकदम मार्केट जैसा। जब भी तो आपको मार्केट की चटनी बहुत दिखने में भी अच्छी लगती है और खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ देखिए अब क्या करेंगे, इसे थोड़ा थिक करने के लिए, जल्दी से थिक करने के लिए मैंने यहाँ पर इसमें लिया है एक कटोरी में थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर लिया है और इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। इससे क्या होगा ना चटनी को थोड़ी बॉडी मिलेगी और ये जल्दी से थिक हो जाएगी और बहुत ही बढ़िया दिखेगी। तो यहाँ पर कॉर्नफ्लोर को अच्छे से घोल लीजिए और थोड़ा थोड़ा करते उसमें डाल दीजिए। तो यहाँ देखिए एक साथ बिल्कुल मत डालिएगा, यहाँ पर एक एक चम्मच करके इस तरह से डालिए और फिर से मिक्स करिए। अगर आपको लगे कि चटनी बहुत ज़्यादा थिक हो गई है तो छोड़ दीजिएगा। लेकिन यहाँ पर मैंने क्या किया, आधा चम्मच ही लिया है कॉर्नफ्लोर, ज़्यादा नहीं लिया है, तो मैंने पूरा ही डाल दिया है। और दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसे पका लीजिए। तो लगातार चलाते हुए इसे पका रही हूँ देखिए, और जो चटनी है ना अच्छे से पक चुकी है देखिए। तो इसे चेक कैसे करना है, यहाँ देखिए अच्छे से गाढ़ी हो गई है। ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ी हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, चम्मच के पीछे इस तरह से थोड़ा सा लीजिए और एक लाइन सी खींच दीजिए। देखिए अच्छे से इस पर एक कोटिंग सी आई है और लाइन भी मिल नहीं रही है ना, तो बस इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाएंगे और फटाफट से गैस को ऑफ कर दीजिए और पाँच से छः घंटे के लिए इसे ठंडा होने दीजिएगा, या फिर फ्रिज में रखकर ठंडा कर लीजिए आप इसे। यहाँ पर देखिए अच्छे से ठंडी हो चुकी है। मैंने इसे रात को बनाया था और ये अच्छे से ठंडी हो चुकी है और देखिए कितनी गाढ़ी हो गई है और कलर देखिए एकदम मार्केट जैसा आया है ना। और कॉर्नफ्लोर डालने से इसे एक बॉडी सी मिली है बढ़िया सा। देखिए इसका टेक्सचर देखिए कितना गजब है। तो ये चटनी आप समोसे के साथ, कचौरी के साथ भी खा सकते हैं, पापड़ी चाट बना रहे हैं तब भी आप इसे खा सकते हैं, पकौड़े के साथ भी खा सकते हैं और बनाकर एक से डेढ़ महीने के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए अब दही वड़े बनाएंगे। यहाँ पर देखिए मैंने इसके लिए जो दही है ना वो भी तैयार करके रखा है फेंट कर।
और यहाँ पर मैंने हरी चटनी भी तैयार कर रखी है। तो हरी चटनी की बहुत सी रेसिपी मेरे चैनल पर मिल जाएगी आपको। और यहाँ पर कुछ मसाले भी लिए हैं जो इनके ऊपर हम बनने के बाद डालने वाले हैं। तो यहाँ मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, काला नमक लिया है, भुने जीरे का पाउडर लिया है और सादा वाला नमक लिया है। तो ये सभी सामग्री हमें चाहिए होगी दही बड़ों में डालने के लिए। अब यहाँ पर देखिए दही बड़ों को चेक कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर इसे बीस मिनट के लिए पानी में छोड़ा है। अगर आपके पास टाइम हो तो आप आधा घंटे के लिए छोड़ दीजिएगा, मेरे पास टाइम नहीं था। और यहाँ देखिए पानी कितने अच्छे से अंदर पिया है वड़ों ने और फूल फूल कर मोटे हो गए हैं ये। ये देखिए जब मैं इसे निचोड़ रही हूँ ना तभी आपको पता लग रहा होगा। मैं आपको पास से दिखाती हूँ, देखिए किस तरह से पानी बाहर आ रहा है देखिए, और अजीब सी आवाज़ आ रही है। जो पानी अंदर चला जाता है ना इसमें, और पानी जब बाहर आता है तो अजीब सी आवाज़ आती है। देखिए बुलबुले से उठते हैं। तो आपको क्या करना है, इस तरह से पानी हटाकर और प्लेट में रख लेना है। ये देखिए बहुत अच्छे से बने हैं ये और अच्छे से पानी अंदर गया है इनमें। तो मैं सभी का पानी इस तरह से दबाकर निकाल देती हूँ। देखिए इस तरह से हटा दीजिए पानी को और इस तरह से प्लेट में रख लीजिए। प्लेट में रखकर आप इस पर दही डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं सभी को डाल लेती हूँ। पहले सभी को मैंने जचा दिया है यहाँ पर, यानी कि प्लेट में रख दिया है और मैं इस पर डाल रही हूँ दही। तो दही को आपको देखिए क्या करना है, इस तरह का स्मूथ दही बनाने के लिए आप यहाँ पर इसे छलनी में डालकर छोड़ दीजिएगा ताकि सारा पानी इसका हट जाए और बढ़िया सा क्रीमी सा आपको स्मूथ सा दही मिले। यहाँ पर देखिए दही अच्छे से सभी तरफ कोट कर दिया है मैंने बढ़िया से। तो इस पर डालेंगे हरी चटनी। और यहाँ पर हमारी जो बनाई हुई ना दही बल्लों के साथ खाई जाने वाली खास चटनी, बहुत ही गजब, पाँच मिनट में बनकर बन तैयार होने वाली। तो ये भी इस पर डालेंगे। इसका कलर और लुक देख लीजिए कितना गजब लग रहा है ना। और इस पर डालेंगे मसाला। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको रेसिपियां कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, और आपको ये दही बड़े की रेसिपी कैसी लगी ये भी बताइएगा, और ये टेस्टी से हेल्दी से दही बड़े कैसे लगे। और देखिए कट करके भी मैं आपको दिखाने वाली हूँ कितने गजब है, अंदर तक बहुत ही सॉफ्ट है ये। ये देखिए एकदम मक्खन जैसे ये लगते हैं, मुंह में जाकर घुल जाते हैं। और जब आप इसे इस तरह से कट करेंगे, चम्मच लगाते ही ये कट जाते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।